बेटे वरुण की टिकट कटने पर इमोशनल हुई maneka gandhi, क्यों रोने लगे लोग? वरुण के बारे में मां मेनका ने ये क्या कह दिया? varun gandhi का टिकट बीजेपी ने काट दिया, उसके बाद राजनीतिक गलियारों में इस बात को लेकर सस्पेंस बना हुआ है varun gandhi का अगला स्टेप क्या होगा। इस बीच उनकी मां ने चुप्पी तोड़ी है। बेटे के टिकट कटने पर हुई इमोशनल, varun gandhi क्या करेंगे इसको लेकर maneka gandhi ने अपने मन की बात कह दी। आखिर ऐसा क्या कहा varun gandhi, आगे ऐसा क्या कुछ करने वाले हैं, हम आपको पूरी कहानी बताएंगे। उससे पहले गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बेटे वरुण के टिकट कटने पर मां मेनका ने क्या कहा? pilibhit से अपने बेटे के टिकट कटने पर प्रतिक्रिया देते हुए maneka gandhi ने कहा, उन्होंने pilibhit का बहुत अच्छे से ख्याल रखा, मुझे उन पर गर्व है। जब वरुण को pilibhit छोड़ना पड़ा तो लोग काफी रोए थे। मुझे पूरी उम्मीद है वरुण आगे जो भी करेगा वह देश के लिए अच्छा होगा। सुल्तानपुर में बूथों पर मुस्लिम महिला एजेंट तैनात करने की बीजेपी की योजना पर मेनका ने कहा, जो भी बूथ संभालने वाला हो वह काम करे, हमें जात और कौम से कोई मतलब नहीं है। जो भी बूथ एजेंट बने वह अच्छे से बूथ संभाले। पैंतीस साल में पहली बार pilibhit से ना मां मेनका और ना ही बेटे वरुण लड़ेंगे चुनाव। पिछले पैंतीस साल में पहली दफा ऐसा हो रहा है जब pilibhit से न बेटा न मां चुनावी मैदान में होंगे। लेकिन maneka gandhi ने अपनी जीत को लेकर मीडिया को कंफर्म किया। सपा द्वारा कई सीटों पर अपने उम्मीदवार बदलने पर उन्होंने कहा, मैं नहीं जानती समाजवादी पार्टी क्या करने वाली है, जो भी आ जाए खुशी खुशी चुनाव लड़े, चुनाव लड़ना सबका हक है, लेकिन जीत तो सिर्फ एक ही होगी। इससे पहले गुरुवार को सुल्तानपुर में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए maneka gandhi ने कहा था, मैं सांसद नहीं बल्कि सेवक के रूप में जनता का काम करती हूँ, वादों में नहीं विकास में विश्वास करती हूँ। यूपी में गरीबों को सबसे ज्यादा एक लाख तीस हजार मकान सुल्तानपुर में मिले हैं। चुनाव बाद एक लाख और गरीबों को मकान मिलेगा। मेरे रहते सबको न्याय मिलेगा। पांच वर्षों में हर नामुमकिन कामों को पूरा किया है। पूरे देश में पीएम मोदी और बीजेपी की लहर है, सुल्तानपुर में भी वही लहर चल रही है और उस लहर में मैं भी शामिल हूँ। लहर काम करने से ही बनती है। पहले दिन से मैं कैंपेनिंग मोड में हूँ, काम की वजह से जनता मुझे जान रही है। varun gandhi ने इमोशनल होकर क्या लिखा था पत्र? varun gandhi ने पत्र में लिखा था, आज जब मैं यह पत्र लिख रहा हूं तो अनगिनत यादों ने मुझे भावुक कर दिया है। मुझे वह तीन साल का छोटा बच्चा याद है जो उन्नीस सौ तिरासी में अपनी मां की उंगली पकड़कर पहली बार pilibhit आया था। उसे क्या पता था एक दिन यह धरती उसकी कर्मभूमि बन जाएगी और यहाँ के लोग उसका परिवार बन जाएंगे। मैं आम आदमी की आवाज़ उठाने की राजनीति में आया हूँ और आज मैं आपका आशीर्वाद चाहता हूँ कि मैं हमेशा यह काम करता रहूँ, चाहे इसकी कोई भी कीमत चुकानी पड़े। मेरा और pilibhit का रिश्ता प्यार और विश्वास का है। भले ही एक सांसद के रूप में मेरा कार्यकाल समाप्त हो रहा है, लेकिन pilibhit से मेरा रिश्ता मेरी आखिरी सांस तक खत्म नहीं हो सकता। एक सांसद के रूप में नहीं तो एक बेटे के रूप में मैं जीवन भर आपकी सेवा करने के लिए प्रतिबद्ध हूं और मेरे दरवाजे पहले की तरह आपके लिए हमेशा खुले रहेंगे।